हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है नरेंद्री और मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ यूट्टूब चैनल अकाउंट्स यूर सॉलिशन में आज का अपना टोपिक है बहुत ही इंपोंटेंट है आज के टोपिक में मैं आपके लिए बताऊंगा बिजी सॉप्ट्वेर में मोबाइल नंबर से केस बिलको कैसे देखे तो दोस्तों ये जो मैं आपके लिए उप्शन बताऊंगा बहुत ही इजी है और आप भी देख सकते हो तो दोस्तों क्या होता है अगर आपके पास कोई माट है कोई डिपार्टमेंटल है तो वहाँ पर जो भी कस्टमर आते हैं उसके केस में ज्यादा तर आप बिल बनाते हो 99% केस में बिल बनते हैं अगर किसी कस्टमर का क्रेडिट भी बनाते हो तो बहुत कम बिल बनते हैं credit के तो case के बिल बनाते हो तो क्या problem आप लोगों को आती है कभी कोई customer आ जाता है कि sir ये product आप किया से लेके गया हूँ ये product खराब है तो आप trace नहीं कर पाते कि sir आप हमारे यहां से लेके गये तो कौन सा bill number है तो आपका जूबी customer है वो bill number नहीं बता पाता mobile number से आप कैसे सर्च कर सकते हो किसी भी बिल को तो दोस्तो ये सारा process में आपके लिए बताऊंगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक बार में आपके लिए बता दूँ अगर आपने चैनल पर फर्स टाइम विजिट किया है तो दोस्तो आप अपना जो चैनल है account sure solution अगर आप busy software सीखना चाते हो तो आप चैनल को join कर सकते हो तो दोस्तो आप चैनल पर विजिट कर सकते हो काफी वीडियो मेंने बना रखिये आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने 107 वीडियो बना रखिये आप जो भी वीडियो देखोगे उसमें आपको कुछ नया सीखने को आपको मिलेगा जो भी वीडियो मैंने बना रखिये बहुत ही useful वीडियो है एक playlist भी मैंने बना रखिये जिसमें जिसे GST Returns से related मैंने Customize Format बना रखिये हैं Customize जो BG Software में नहीं है मैंने Especially बना रखिये रिपोर्टे वो भी आप चेक कर सकते हो BG Customize Format में यह BG Software को Mobile में कैसे चला है यह सब कुछ वीडियो मैंने complete तरीके से बना रखिये यह playlist है आप चेक कर सकते हो GST Returns किस तरीके से निकालते है कौन-कौन सा return निकलता है BG Software में यह सारा सब कुछ playlist में आप चेक कर सकते हो तो दोस्तों आजाते हैं अपने topic पर तो मैं आपके लिए यह जो मैं process आपके लिए बता रहा हूँ बहुत ही useful process है यह आपके नहीं कापी लोगों के problem है जिनके माठ है उनके सबसे ज़्यादा problem है तो इसका solution क्या है यह सब कुछ मैं आपके लिए इस वीडियो में बताऊंगा तो first आपको क्या करना है first आपको आपके BG Software में एक option enable करना है वो option क्या है settlement का जो option होता है वो आपको enable करना है इसके बाद आपको ना तो customer खोलने की आउशकता है और ना ही customer का नाम लिखने की आउ सकता है आप जैसे उसका contact number enter करोगे तो आपने जहां पे भी उस party का bill बनाया होगा या उस customer का आपने bill बनाया है वो bill आपके सामनी आ जाएगा और आप easy तरीके से check कर सकते हो कि यह customer आपके पास आया था दोस्तों जो settlement का जो option है उसको enable करने के लिए आपको administration पे किलिक करना है configuration पे आपको किलिक करना है इसके बाद voucher series configuration पे आपको किलिक करना है sales पे आपको किलिक करना है और यहाँ पे जो main है उस पे किलिक करना है voucher configuration पे आपको किलिक करना है इसके बाद ये जो ओप्षन है configure advance force option इस पे आपको click करना है settlement का जो option है यहां पे आपको why करना है इसके बाद case पे आपको tick mark कर देना है और यहाँ पे can change account in voucher इस पे आपको why करना है और यहां पे आपने case लिख दिया है और इसके बाद यह जो narration का जो option है यह आपको जरूर why करना है इसको why करोगे तब ही आपका जो मैं आपके लिए process बता रहा हूँ वो success हो पाएगा तो यहां से आपको इसको why करना है why करने के बाद most important है enforced narration जो लिखा हुआ है यह आपको यहां से why करना है इसके बाद कर देना है आपको ok ok कर देने के बाद save कर देना है इसके बाद कर दिया में save तो यह only एक option आपको enable करना है इसके बाद जैसे आपका bill बनाने का जो तरीका है वो आप कैसे बनाते हो आपके साब से जैसे भी बनाते हो लेकिन जो मैं आपके लिए process बता रहा हूँ इस तरीके से आपको bill बनाना है और bill बनाने के बाद जैसे आप अपने customer जो भी आपका customer है यानि किसी party का आपने bill बनाया और यहाँ पे party का नाम ना लिखके मैं only case यहाँ पे लिख रहा हूँ जो भी मेरा customer है counter sale है मैं नाम इसमें नहीं लिख रहा हूँ और इसके बाद जैसे मैं यहाँ से कोई भी product select कर लेता हूँ Nokia मैंने select किया दो pieces की quantity कर दी है और 1500 मैंने rate कर दी है यानि 3540 उर्पे का bill बना है अब यहाँ पे जैसे मैं app to करूँँगा तो आप देख पा रहे हो कि यह जो bill है case का bill है और इस पे जैसे मैं enter करूँगा enter करने के बाद आपको पताए कि यह आपका case customer है और case का bill है तो आपने settlement में case कर दिया है इसके बाद जैसे आप enter करोगे तो दोस्तो यह जो narration का जो option है यहाँ पे आप चाहो तो आप customer का नाम भी लिख सकते हो चाहे उसका आप mobile नमबर भी लिख सकते हो तो यहाँ पे जैसे मैं आपके लिए example के लिए बता देता हूँ कि मैं यहाँ पे जैसे मैंने नरेंदर कर दिया और इसके बाद space देखे और जो भी contact नमबर है 7976715528 बिल बना दिया है इस तरीके से आपको बनाना है चाहे तो आप नाम भी लिख सकते हो mobile नमबर भी लिख सकते हो तो यह जो mobile नमबर मैंने लिखे हैं पस्ट में इसको सर्च करके बता देता हूँ कहां से आपको सर्च करना है आपका जूभी बिल बनता है आपको इस तरीके से mobile number लिखने है mobile number आप जैसे लिखते हो उस party के नाम से उस mobile number के नाम से जितने भी बिल आपने काटे हैं वो बिल सारे आपके सामने आ जाएंगे तो यह एक ही बिल मैंने बनाया है और इसको सर्च करने का तरीका है यहाँ पर क्योरी जो system है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर क्योरी on transaction इस पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद all आपको select करना है और दोस्तों यहाँ पर आपको mobile number एंटर करना है 7976715528 तो यह जो भी मैंने mobile number एंटर किये थे और यहां से जैसे मैं OK करूँगा OK करने के बाद यहां से F2 प्रेस करूँगा तो यहां पर जो भी मैंने bill number बना रखा था यानि अभी मैंने एक bill बनाया था तो जैसे आपके पास customer आता है डारेक्ट आपके customer से आपको क्या पूछना है उनके contact number आपको पूछने है जैसे आप contact number पूछोगे और यहां पर enter करोगे यानि यहां पर जैसे contact number एंटर करोगे तो वो bill आपके सामने आ जाएगा जो उसका bill बनाते टाइम पर आपने यहां पर enter किया था तो यह तो contact number से डूणड आए बाकी नाम से भी मैं डूणड के बता देता हूँ आपके लिए यहां पर आपको जैसे आपने contact number एंटर किये है यहां पर आपको नाम एंटर करना है मैंने यहां पर नाम लिख दिया है और जैसे app 2 करूँगा app to करने के बाद यहां से नाम से भी आप पता कर सकते हो तो दोस्तों आप यह जो मैंने सिस्टम बताया है अगर आपके मार्ट, डिपार्टमेंटल आपके कोई केस के बिल बनते हैं और कभी आपके सामने ऐसा इस्यू आता है कि कोई भी कस्टमर आके बोल देता है यह आपके यहां से मैं प्रोडक्ट लेके गया हूँ तो आप उसके नाम से सर्च कर सकते हो या फिर आप उसके कॉंटेक्ट नंबर से आप सर्च कर सकते हो तो दोस्तों यह जो कॉंटेक्ट नंबर लिखे हैं आपने अगर आप चाते हो यानि एक system में आपके लिए बता देता हूँ मेरी कोई party थी उसने मेरे से बोला था कि sir हम जो ये settlement करते हैं यानि जो भी contact number हम लिखते हैं एक बार में आपके लिए बता दूँ तो ये तो मैंने नाम भी यहां पे लिख दिया और mobile number भी मैंने लिख दिया है तो यहां से वो क्या करते हैं अपने contact number यहां पे एंटर करते हैं और इसको कर देते हैं save save करने के बाद वो चाते हैं कि हमारे जो भी customer यानि एक तारिक से और तीस तारिक तक जो भी customer आया है उनके contact number पे हम SMS भेजना चाते हैं आप इन mobile number की आप list भी निकाल सकते हो यह list आपको कैसे निकालनी है यह भी process में अगली वीडियो में आपके लिए बताऊँगा कि आप जो भी आपके customer की जो भी mobile number आप enter करोगे तो उनकी list भी आप निकाल सकते हो तो दोस्तों यहां से आप contact number से भी save कर सकते हो ओके करने के बाद एक bill और भी में आपके लिए बना के बता देता हूं इसी mobile number से में एक bill और भी आपके लिए बना के बता देता हूं दोस्तों features बहुत ही useful है इसका अगर आप उप्योग करना चाहते हो तो जरूर उप्योग कर सकते हो यहाँ पर मैं next bill बना के आपके लिए बता देता हूं कि यहाँ पर मैंने party का नाम case किया जो भी मेरा case customer है उसका मैं bill बनाना चाहता हूं और यहाँ पर मैंने item select किया यहाँ पर जैसे मैंने इसकी quantity करिये 20 quantity कर लिये 2400 और का bill बना है और जैसे मैं F2 करूंगा F2 करने के बाद 2400 और यहाँ पर वापस वही number में enter कर देता हूं कि आप जैसे सोचते होंगे कि अगर मैं वही number enter करता हूं कि एक customer आपके पास दो बार आ गया या चार बार आ गया तो वही number लिखवाएगा और उसके कौन-कौन से bill आपके सामने आते हैं यानि जो भी आप bill बनाओगे जिस bill number में आपने narration में यहाँ पर mobile number enter कर रखे हैं जो जितने भी bill है वो bill आपके सामने आ जाएंगे तो उससे पता चल जाएगा कि सर में अगले मैंने आये था या पिर इस तारीक को आया था उसको idea लग जाएगा तो यहाँ पर 7976715528 मैंने contact number enter कर दिये इसके बाद कर दिया ok ok कर दिने के बाद कर दिया मैंने save save करने के बाद दुबारा से मैं check करके बता देता हूँ कि यहाँ पर मैंने एक mobile number से दो bill बनाए थे अब मैं उनको mobile number से सर्च करना चाता हूँ तो मैं केसे सर्च कर सकता हूँ यहाँ पर display पर आपको click करना है query system पर आपको click करना है और इसके बाद जो query on transaction इस पर आपको click करना है all voucher tax only पर आपको click करना है और यहाँ पर आपको contact number enter करना है 7976715528 और यहाँ से कर देना है आपको ok ok कर देना है ok ok आप जैसे ही करोगे तो अब आप देख पारे हो कि यहाँ पर मैंने दो bill बना रखे हैं एक ही contact number से तो यहाँ पर इस तरीके से आप search कर सकते हो अगर आप नाम लिखना चाते हो तो नाम से भी आप search कर सकते हो तो दोस्तो features बहुत ही अच्छा है आप इसका जरूर benefit ले यह इसलिए बनाया गया है कि लोगों के problem ना हो तो दोस्तो ऐसी useful वीडियो देखने के लिए आप channel को subscribe कर सकते हो और bell icon प्रेस कर सकते हो ताकि नए वीडियो के notification आपको मिल सके I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो like और share जरूर करे वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद